प्रणाम गुरुजी, जी वहिया, मेरा प्रश्णी ये था कि आपने काफी बार मांसाहार पर बोला है, लेकिन मैंने कभी आपसे ये नहीं सुना कि आपने गोह अत्या और दूद के सेवन पर कुछ बोला, बोला है कई बार बोला, जबकि दूद के सेवन ही सबसे बड़ा कार जैसे गाए जब मा बच्चा देने वाले होती है, तब ही दूद देती है, और जब बच्चा दे देती है, उसके बाद उसके बच्चडे को उससे अलग कर दिया जाता है, और इंसान अपने बिजनेस के लिए उससे दूद निकालते हैं, और यही प्रोसेस लगबक तीन से साल तक होता है जहां पर गाए को सुई दे के गर्ववती किया जाता है, और दूद निकाला जाता है, खुब इससे लेकिन जब दूद देने की प्रक्रिया समाप्त हो जाती है गाए की, जब वो दूद नहीं दे सकती है, तो फिर उसको छोड़ दिया जाता है, या बुच् कि संभावना खतम होने के बाद भी उसको पालते हैं लेकिन वो बहुत ही कम है और जब आप बताते हैं कि दूद का सेवन करना चाहिए तो लोग, अब सारे लोग तो गाय पाल नहीं सकते तो वो अपने पास के दूद वाले से दूद लेते और वो दूद वाला तो फिर वही करेगा न जब गाय दूद देने का काबिल नहीं होगी तो बेच देगा उसको हमने कई वार ये कहा है जब भी हम दूद पीने की बात करते हैं तो हम साथ हमें ये जरूर कहते हैं कि घर में गाय रखो थोड़ा सी जगह खरीदो और वहाँ पर गाय रखो और अपने हाँ से गाय का दूद निकाल कर उस दूद को पीओ मैं बाजार का दूद पीने की सलाह कभी नहीं देता क्योंकि बाजार का दूद मिलाबटी होता है बात पर मैं जब भी बोलता हूं यदि हम प्रतेक व्यक्ति गाय को घर में रख कर सेवा करने लग जाएंगे तो गाय अपने आप सुखी हो जाएगे अब रही बात के आप गाय को बच्छडा या बच्छिया होने के बाद लोग उसका दूद पूरा निकाल लेते हैं पशड़े को नहीं पिलाते हैं तो देखो ऐसा है कि आज भी area आप कभी होई तो ओ कर दूद निकाला जाता है और दो तैन वे निकलता है । वह जितनी भी बित माता अं और यदी गाय का सारा दूद बच्छडे को पिला दिया जाए तो बच्छडा बीमार हो जाएगा आपको पता है बच्छडे को उतना ही दूद पिलाना पड़ता है जितना उसकी अब जैसे आज ही बच्छडा गया ने बच्छडा दिया अब आज ही उसके थनों में तो बहुत सारा दूद हैं सारा दूद पीलेगा तो वो मर जाएगा उसके दस्त लग जाएंगे और कहीं पेट खराब हो जाएगा इलाज कराना बड़ा मुस्किल हो जाएगा इसलिए थोड़ा थोड़ा दूद दिया जाता पचाने की छमता उसकी बढ़ती चली जाती है फिर जब वो बड़ा हो जाता है जब वो चारा घांस इत्यादी खाने लग जाता है तब फिर समझदार लोगों से एक थन पिलाते हैं और तीन थन का दूद निकालते हैं भाई गाय हम सब का परिवार पालती आई है आज से नही तब तो आदमी और भी गव माता नहीं रखेगा तो चलो दूद के लालच सेही सही पर गव सेवा तो करो भगवान श्री कृष्ण भी दूद पीते थे तो दूद तभी तो पिया जाएगा जब निकाला जाएगा तो उचित निकालना चाहिए आज ही कछा में हमने बताया क गोपियां सारा दूद पी लेती निकाल लेती थी बच्णों को नहीं पिलाती थी तो भगवान बश्रे खोल देते थी बच्णों के हक का कम से कम एक थन तो पर्यापत पूरा उसको मिलना चाहिए और जब तक छोटा है तो दो थन जब बड़ा हो जाए साथ में घास भूसा खाने लग जाए या भचिया खाने लग जाय तो आप एक ठन पर उसको रख सकते हैं बाकी आज भी हमारे जितने भी ब्रंदावन में गईशालाओं में गाय को बच्णे को दूत पिलाया जाता है बच्णे पिलाया जाता है आप कभी गवरी को पल जाकर देखिए हमारी गा गाये हैं और 10,000 गाये में लगभग 8000 गाये ऐसी हैं जो दूद ही नहीं देती बीमार हैं मतलब जो बूचण खाने में जा रहे ही तो उनको पकड़ कर लाया गया तो आज भी ब्रज छेत्र में गायों की सेवा स्रेष्ट सेवा चल रही है कभी जाकर दर्शन कीजिए 10,000 गा अगर दूद निकालेंगे नहीं हम लोग तो फिर दूद ज्यादा हो जाएगा लेकिन आजाये जी मैंने देखा है कि गाय उतना ही दूद देती है जितना उसके बच्छडा पी सके लेकिन बच्छडा को पिलाया नहीं जाता है इसलिए वेटा आपको जानकारी तो है पर अधूरी है आपके घर में गाय है हाँ गाओं में है घर में नहीं है इसलिए आपको ग्यान नहीं है नहीं देखने से क्या होता है देखा तो आपने गरीबी भी है गरीबी देखने से थोड़ी गरीबी फील हो सकती है भाई गरीबी में जीने वाला और गरीबी देखने व गाय भी एक लीटर दूद देती है और जो बचला उसका हुआ है तो वो पूरा का पूरा दूर उसको पिला देंगे तो बीमार पड़ जाएगा पहले घर में गव माता रखो और फिर एक्सपेरिमेंट करके देखो समाज में जो परमपराई चल रही है गाय का दूद पीना ब गाय को रोटी खवाना चाहिए उचीत रोटी मतलब आप दो रोटी खवाओ चार रोटी खवाओ दस रोटी आप यदि इतनी सारी रोटी खवा देंगे तो गाय बीमार पड़ जाएगी गाय का जो पेट है ना वो चारा भूसा पचाने के लिए परियाबतों से दाना खिल घर में सेवा करेंगे तो आपको जादा अनुभाव होगा ठीक हैं अचारे जी अभी जैसे मतुरा में मैं था तो आँ भी मैंने देगा कि गाय को और स्पेशली मादा जो होती उनसे तो दूद निकाल लिया जाता है लेकिन जो नर होते हैं उनको रोड पे छोड़ दिया ज जाता है क्योंकि आप जैसे लोग गाय की सेवा नहीं करते केवल गाय की सेवा की बातें करने से कल्यान नहीं होगा घर में गाय रखो सब लोग और गाय की सेवा करो हम लोग सिरो बातें करते हैं हम पहले गाय की सेवा करने का संकल पले हम भी एक एक नंदी की सेवा करें दो कीजिए आप भी कम से कम एक गवमाता रखिए और जब नंदी हो इसका तो उसको भी रखिए फिर आपकी पडूसी भी एक नंदी रखे एक गवमाता तो भाई हम देश के 140 करोड लोग रहते हैं 140 करोड लोग हैं हम भारती लोग सब लोग एक गाय रखेंगे तो जो फुटप के तो क्योंकि उनको दूद मिल सकते हैं हाई स्वार्थ लाग करें सब प्रीती सुरनर मुरिजन की यहरीती तो सत्य है कि स्वार्थ है अब बताईए आप जाके देखिएगा जहां मैंने बताया स्वामी जी की गुशालम में 10 हजार गाये हैं 8 हजार गाये दूद नहीं दे 8 हजार गाये दूद नहीं देती अब उनको रखा गया उनकी सेवा हो रही और सेवा भी बढ़िया ऊपर पंखा लगा है गाये के नीचे गद्धा बिछा है और गाये बढ़िया समय से खा रही है और दूद नहीं दे रही है अब बताईए स्वार्थ वाली है कि नहीं स्व भर करता है आज भी बहुत सारी सेवाइं हो रही है नेश्वार्थ हो रही है अब देखो यहां गौरी को पाल जी की रसोई चल रही है आप सब जाके भोजन करते हैं अब बताई आप भोजन करते हैं इसमें हमारा क्या स्वार्थ है हम तो सेवा कर रहे हैं जो हमसे बन रहा है ऐसे जिस से जो बन रहा वो सेवा कर रहा है इसलिए जो कर रहा है उसका सपोर्ट कीजिए उस पर उंगली खड़ी न कीजिए खुश रहे हैं आप भी कीजिए आप उंगली खड़ी करने से काम नहीं होगा आप भी कीजिए